नमस्कार, आप देख रहे हैं Rangilo Jhunjhunu. कंगना रनौत को तो आप सभी लोग जानते हैं, जो एक फिल्म अभिनेत्री है और हमेशा चर्चा में रहती है। अब कंगना रनौत के खिलाफ महिला कांग्रेस की झुंझुनू जिलाध्यक्ष तारा देवी, जो बाई की सरपंच भी हैं, उन्होंने नवलगढ़ थाने में पद्मश्री कंगना रनौत के खिलाफ भारतीय संविधान, स्वतंत्रता व इतिहास के खिलाफ गलत बोलने के नाम पर एक मामला दर्ज करवाया है। तारा देवी ने कंगना रनौत के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कराई है और कार्रवाई की मांग की है। अब आपको बताते हैं कि पूरे विवाद की जड़ क्या है। अभिनेत्री कंगना रनौत ने यह कहकर विवाद खड़ा कर दिया कि भारत को असली आज़ादी 2014 में मिली, जब नरेंद्र मोदी सरकार सत्ता में आई। वहीं उन्नीस सौ सैंतालीस में देश को जो स्वतंत्रता मिली थी वह भीख में मिली थी। इससे पहले भी कंगना रनौत ने कई ऐसे विवादित बयान दिए हैं, लेकिन इस बयान के बाद पूरे देश भर के नागरिकों में आक्रोश है। और हो भी क्यों ना, क्योंकि कंगना रनौत ने उन्नीस सौ सैंतालीस के उन स्वतंत्रता सेनानियों का अपमान किया है, भारत के इतिहास का अपमान किया है। अभिनेत्री कंगना रनौत के इस बयान ने उन हजारों स्वतंत्रता सेनानियों का अपमान किया है जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई में बलिदान दिया था। इस बयान के बाद देश भर के अलग-अलग थानों में अभिनेत्री कंगना रनौत के खिलाफ मामले दर्ज करवाए जा रहे हैं और देशवासियों में भारी आक्रोश है।